लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो आइए आज की क्लास इसी मोटिवेशन के साथ शुरू करते हैं। कोशिश करते रहिए। मैं आज से रेलवे का स्पेशल क्लास शुरू करने जा रहा हूँ। आज से चलिए हमारे चैनल पे रेलवे का स्पेशल क्लास शुरू करने जा रहे हैं। डेली एक वीडियो आपको मिलेंगे इस चैनल पे। जो पहला चैप्टर मैंने लिया है Ratio and proportion का, अनुपात समानुपात से जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं रेलवे में, जितने भी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को मैं कोशिश करूंगा आपके सामने लाने का। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। क्वेश्चन आप अपने स्क्रीन पे देखिए। चार संख्या एक अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात सात के अनुपात में है, जिनका योग 105 है। सबसे बड़ी संख्या का पता लगाइए। तो ये एक बहुत सिंपल क्वेश्चन है। चार संख्याएं का अनुपात दिया हुआ है एक अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात सात। कह रहा कि इन सभी का योग दिया हुआ है कितना, 105। ये जो आपके अनुपात दिए हुए हैं यहाँ पे, मान लेते हैं ये जो है x है, ये थ्री एक्स है, ये फोर एक्स है और ये सेवन एक्स। इन सभी का योग जो है आपका कितने के बराबर है, 105। तो सभी तो जोड़ दीजिए तो यहाँ पे कितना होगा, सात चार ग्यारह और चार पंद्रह, पंद्रह एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ पाँच। तो x बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह से कट जाता है सात बार में, x बराबर सात। तो x का मान आया सात। कह रहा है कि बड़ी संख्या का पता लगाइए, सबसे बड़ी संख्या क्या था, सेवन एक्स। ठीक है, तो सेवन एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, सात गुना सात यानी कि उनचास। ये एक सिंपल क्वेश्चन था, इसमें देख के ही बन जाता, इसमें पेन उठाने की जरूरत भी नहीं थी आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए अनुपात बी बराबर दिया है दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी बराबर दिया है चार अनुपात पाँच, तो ए अनुपात बी अनुपात सी पता करना है। ए अनुपात बी बराबर दिया है दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी दिया हुआ है आपका चार अनुपात पाँच। तो यहाँ पूछा जा रहा है ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर, तो इसमें अनुपात में देखिए कैसे अनुपात को, दो अनुपात को कैसे जोड़ते कैसे हैं, इसको देखिए। पहले इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, चार दूना आठ, दूसरे मिडिल टर्म के लिए चार तिहाई बारह, और अंत में इनको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, तीन पचे पंद्रह। ये आपका हो गया ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर। तो ये बहुत सिंपल होते हैं, दो Ratio को जोड़ना, तीन Ratio को भी जोड़ जोड़ सकते हैं हम लोग, आएगा उस तरह का क्वेश्चन तो बताऊंगा।
एक पीपा में शहद और पानी का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात दो, उनचास लीटर का मिश्रण है। उस पीपे में उनचास लीटर शहद और पानी का मिश्रण रखा हुआ है। इस मिश्रण में शहद और पानी का अनुपात जो है सात अनुपात चार बनाने के लिए कितना पानी मिलाना पड़ेगा। देखिए ये उनचास लीटर दिया हुआ है, क्या आपका मिश्रण है जिसमें कि शहद और पानी दोनों मिला हुआ है, उनचास लीटर। अब इसमें से दिया हुआ है शहद, शहद अनुपात पानी का अनुपात दिया हुआ है आपका पाँच अनुपात दो। अब जो है इसमें पहले शहद कितनी मात्रा है, कितनी लीटर है, पानी कितना लीटर है, उसको निकाल लेते हैं। शहद की मात्रा तो ये कुल उनचास है, कुल उनचास लीटर है, उसमें से शहद की मात्रा निकालना हो तो शहद का अनुपात ऊपर रखिए बटा कुल अनुपात पाँच दो सात, तो ये जो है सात से कट जाता है सात बार में, और ये आ गया पैंतीस, यानी कि पैंतीस लीटर शहद है। तो शेष पानी बचेगा कितना, घटा देंगे तो भी नहीं तो इस तरह कीजिए, कुल उनचास है, अब जो है पानी की मात्रा निकालनी है तो पानी का अनुपात ऊपर रखिए बटा कुल अनुपात पाँच दो सात, सात से काट देंगे सात दूना चौदह, चौदह लीटर क्या मिला हमारा पानी। अब जो है क्वेश्चन क्या कर रहा है, क्वेश्चन क्या कर रहा है, इसमें कितना पानी मिलाया जाए कि अनुपात जो है सात अनुपात चार हो जाए। तो सात अनुपात चार हो जाए, शहद सात और पानी चार हो जाए। तो पहले से कितना था, शहद है आपका पैंतीस, अब पानी है चौदह। पहले से शहद पैंतीस है और ये पानी चौदह। कह रहा है कि कितना पानी मिला जाए, तो सिर्फ पानी जोड़ा गया है, शहद में कुछ नहीं जोड़ा गया है कि अनुपात सात अनुपात चार हो जाएगा। तो इसको सोल्व कीजिए, एकदम आ गया एक लाइन में आंसर। मल्टीप्लाई कीजिए क्रॉस, चौदह सत्ता अंठानवे, सात एक्स बराबर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच चौका बीस, चार तीन बारह दो चौदह। अब x का मान निकालना है हमको, तो सेवन एक्स बराबर हो जाएगा, घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दो, ये हुआ आपका चार, काट देंगे तो सात छः के बयालीस। एक्स का मान क्या आया छः, यानी कि छः लीटर और मिलाएंगे तो आपका अनुपात हो जाएगा सात अनुपात चार। ये सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, यदि x और y के आयु में अंतर बारह वर्ष है तथा उनके आयु का अनुपात जो है तीन अनुपात सात है, तो y की आयु कितनी है, y की उम्र बतानी है। ये आपका जो क्वेश्चन है इसमें पेन भी उठाने की जरूरत नहीं है, देखिए कितना सिंपल है ये।
दोनों का अनुपात दिया है उम्र का सात अनुपात तीन और अंतर दिया है दोनों का कितने का, बारह। एक्स और वाई की उम्र में बारह का अंतर है। यहाँ पे अंतर हम लोग कितना देख रहे हैं, अंतर है आपका चार का, तो चार अनुपात बराबर बारह, तो एक बराबर क्या हो जाएगा तीन, और सात है वाई की उम्र, तो सात बराबर क्या हो जाएगा सात त्रिका इक्कीस, इक्कीस वर्ष। ठीक है, इतना सिंपल सा क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन दिया है ए अनुपात बी बराबर है दो अनुपात एक और बी अनुपात सी बराबर छः अनुपात एक, तो ए बी सी, तो ये भी पहले ही हम लोग कर लेते हैं, दोनों को जोड़ना ही है। ए अनुपात बी बराबर दिया है दो अनुपात एक, बी अनुपात सी बराबर दिया है छः अनुपात पाँच, तो ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर निकालना है। तो इसको मल्टीप्लाई किए, पहला छः दुना बारह, छः एकम छः आ पाँच एकम पाँच, तो ये आ गया बारह अनुपात छः अनुपात एक। ठीक, तीन टर्म आते हैं। पहला टर्म के लिए तो ये आपस में सीधे सीधे मल्टीप्लाई कीजिए, दूसरे टर्म के लिए बीच वाले के लिए इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, तीसरे के लिए लास्ट वाले को ऊपर वाले के ऊपर के साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, ये दो Ratio को जोड़ने का तरीका है। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, एक थैली में 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के सिक्के एक अनुपात दो अनुपात तीन के अनुपात में है। अगर कुल मूल्य तीस रुपए हो तो पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करें। तो ये क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे ये बहुत आसानी से बना सकते हैं आप। एक क्वेश्चन मैंने पहले बताया इससे पहले, देखिए यहाँ पे 25 पैसे, 10 पैसे और 5 पैसे के सिक्के दिए हुए हैं। अब इनका अनुपात दिया हुआ है एक अनुपात दो अनुपात तीन। इसका मतलब है अगर 25 पैसा वाला एक सिक्का है तो 10 पैसा वाला दो सिक्का है और 5 पैसा वाला तीन सिक्का है। ये सिक्का का अनुपात दिया, हम लोग इसको रुपया में बदल लेंगे, कुल कीमत कितना है, कितना रुपया है इन सब का। तो इसको हम लोग रुपए में बदलेंगे तो भागा करना पड़ेगा किससे, चार से। 25 पैसा का एगो सिक्का तो रुपया कितना, एक बटा चार रुपया। इसको किससे भाग करना पड़ेगा, दस पैसा वाला दो सिक्का है तो रुपया कितना होगा, दो बटा दस, दस से भाग करना पड़ेगा। पाँच पैसा वाला तीन सिक्का तो रुपया कितना, तीन बटा बीस। इन सभी को जो अनुपात दिया हुआ आपका ये दिया हुआ है भिन्न में हो गया। भिन्न को हम लोग खत्म करते हैं सिंपल फॉर्म में लाने के लिए, इन नीचे जो दिया हुआ इनका एलसीएम लेकर के सभी में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो अनुपात खत्म हो जाता है। एलसीएम लेंगे 20, 10 और 4 का कितना आएगा 20, 20 से इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, 20 से इसमें सब में 20 से मल्टीप्लाई, तो क्या होगा ये बच जाएगा 5 अनुपात यहाँ पे क्या हो जाएगा 4 और यहाँ पे क्या हो जाएगा 3। तो ये जो है रुपए का अनुपात आ गया पाँच अनुपात चार अनुपात तीन। अब कुल रुपए दिए हैं आपके पास, कुल रुपए कितने हैं वो दिया हुआ क्वेश्चन में तीस रुपए, कुल रुपए तीस दिए हुए हैं, जिसमें से यहाँ पे इन रुपए का अनुपात, सभी सिक्कों का रुपए का अनुपात आ गया है। अब यहाँ पे पाँच पैसे वाला सिक्का का कीमत कितना है, पाँच पैसे वाला सिक्का जो है उसका कुल कीमत कितना है उसको निकालने के लिए तीस ये जो दिया हुआ संख्या है बटा पाँच का अनुपात, पाँच का अनुपात कितना है तीन, पाँच पैसा का अनुपात कितना है तीन बटा कुल अनुपात पाँच चार नौ और तीन बारह, इसको इस तरह करते हैं। अब ये कट गया चार से, ये कट गया सात बचे सात दशमलव पाँच से। अब जो है ये सात दशमलव पाँच साढ़े सात रुपया कीमत है किसका, पाँच पैसा वाला सिक्का का। तो सिक्का का संख्या कितना होगा, तो सिक्का का संख्या के निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सात दशमलव पाँच गुना बीस से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों, क्योंकि इतना सिक्का होगा पाँच पैसा का, ठीक है ना। तो अब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एक सौ पचास, सॉरी ये एक सौ पचास क्या आएगा, सिक्का का संख्या आ जाएगा। बीस से क्यों मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि बीस को पाँच पैसा मिल करके क्या होता है, एक रुपया होता है, इसलिए बीस से मल्टीप्लाई किया गया, ठीक है। तो ये भी आसानी से बन गया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। ए बी एवं सी में एक धन का राशि को क्रमशः एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन एवं एक बटा चार के अनुपात में बांटा गया है। बी जितना पाता है ए उससे चार सौ रुपये अधिक पाता है, संपूर्ण धनराशि क्या है। यहाँ देखिए अनुपात दिया हुआ है ए अनुपात बी अनुपात सी, ये दिया है एक बटा दो, एक बटा तीन, एक बटा चार। अब ये जो भिन्न में दिया है अनुपात ना, इसको भिन्न को खत्म करते हैं हम लोग, क्या करते हैं एलसीएम लेकर के सब में मल्टीप्लाई कर देते हैं। चार तीन और दो का एलसीएम कितना आएगा, ये आ जाएगा बारह, चार तीन बारह, बारह एलसीएम लेंगे, बारह से सब में क्या कीजिए मल्टीप्लाई कर दीजिए, बारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बारह से मल्टीप्लाई करने के बाद काटिएगा तो क्या हो जाएगा, ये छः, ये चार, ये तीन, छः अनुपात चार अनुपात तीन आ गया। ये क्या आया, ए अनुपात बी अनुपात सी। अब जो है आपका ए अनुपात बी अनुपात सी आया चार सौ, तो एक बराबर हो जाएगा दो सौ, है ना। इसलिए जो है आपका पूछ रहा है संपूर्ण राशि कितनी है, संपूर्ण राशि कितना हो जाएगा, सबका Ratio का जोग तीन चार सात, सात छः तेरह, तो तेरह बराबर क्या हो जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, यानी कि छब्बीस सौ रुपये। ठीक है, तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था आपका, है ना। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तीन संख्याओं में तीन अनुपात दो अनुपात पाँच का अनुपात है, उनके वर्गों का जोग दिया है अठारह सौ बासठ, तो सबसे छोटी संख्या कौन सी है। तो ये भी एक सिंपल क्वेश्चन है। तीन संख्या है, उनका वर्गों का जोग दिया हुआ है, संख्या दिया है तीन अनुपात दो अनुपात पाँच, है ना। कह रहा है कि इनके वर्गों का जोग दिया हुआ है, तो वर्ग इस संख्या मान लेते हैं पहले तीन एक्स, दो एक्स और ये पाँच एक्स, वर्गों का जोग दिया है तो वर्ग करेंगे इसका तो क्या हो जाएगा, तीन तिहाई नौ, नौ एक्स स्क्वायर, इसका वर्ग करेंगे क्या हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर, इसका वर्ग करेंगे क्या हो जाएगा पच्चीस एक्स स्क्वायर। अब जो है सभी के वर्गों का जोग दिया हुआ है यहाँ पे, तो सबको जोड़ दीजिए, कितना हो जा रहा है, दिया कितना है जोग इसका अठारह सौ बासठ, अठारह सौ बासठ दिया है। इनको जोड़ने पे कितना आएगा तेरह और पच्चीस अड़तीस, अड़तीस का स्क्वायर बराबर हो जाएगा अठारह सौ बासठ। इसलिए इसको जब हम काटते हैं तो ये करता है उनचास बार में, एक्स स्क्वायर बराबर हो गया उनचास, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा सात। फिर पूछ रहा है कि सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या क्या है इसमें टू एक्स, तो टू एक्स बराबर टू इंटू सेवन चौदह, क्या होगा चौदह। क्वेश्चन यहाँ पे है अठारह हजार रुपये को छाछठ पुरुष एवं महिलाओं में बांटना है। पुरुषों के हिस्से के जोग एवं महिलाओं के हिस्से का जोग पाँच अनुपात चार का अनुपात है। एक पुरुष एक महिला के हिस्से का अनुपात है तीन अनुपात दो, तो पुरुषों की संख्या ज्ञात करें। कुल मिलाकर के छाछठ महिला और पुरुष है, कुल कितने हैं छाछठ। तो मान लेते हैं इसमें से पुरुष जो है, पुरुष मेल लिख देते हैं, मेल मान लेते हैं एक्स है, तो फीमेल कितनी हो जाएंगी, कुल में से आप मेल को घटा दीजिए, माने पुरुष को घटा दीजिए, इतने होंगे। अब यहाँ पे दिया हुआ है कि एक पुरुष और एक महिला को है मिलने वाला राशि है तीन अनुपात दो, ठीक है, मेल और फीमेल को जो मिलने वाला राशि है तीन अनुपात दो है।
मिलने वाला राशि, मिलने वाला पैसा मान लेते हैं ये एक मेल को तीन ए रुपया मिलता है, एक फीमेल को दो ए रुपया मिलता है, इस तरह से, ठीक। अब यहाँ पे जितनी महिला और जितने पुरुष हैं उन सभी को मिलने वाला राशि है आपका अनुपात जो दिया हुआ है, कुल पुरुष और कुल महिलाओं के मिलने वाले राशियों का अनुपात दिया हुआ है आपका यहाँ पे हिस्से का जोग पाँच अनुपात चार, मतलब पाँच बटा चार। अब जो है पुरुषों को मिलने वाला राशि यहाँ पर निकाल लेंगे। एक पुरुष है, एक पुरुष को आपको मिलता है तीन ए, तो तीन ए एक पुरुष को, सभी पुरुष एक्स है तो ये पुरुषों को मिलने वाली राशि हो गई। नीचे है बटा में महिलाओं की मिलने वाली राशि छाछठ माइनस एक्स इंटू एक महिला को मिलता है दो ए, तो ये जो है हो गया महिलाओं को मिलने वाली राशि, और उनका जो है अनुपात दिया था पुरुषों को मिलने वाला राशि का अनुपात और महिलाओं को मिलने वाले राशि का अनुपात, इसको हम कैंसिल कर देंगे। अब यहाँ पे एक सिंपल कर लीजिए, चार तीन बारह एक्स बराबर हो जाएगा छः पचे तीस, छः पचे तीस, तीन तैंतीस, तीन सौ तैंतीस और दो से भी मल्टीप्लाई करना छः सौ साठ माइनस दस एक्स। अब घट इधर के लिए जोड़ देंगे, दस एक्स को इधर लेकर आएंगे तो बाईस एक्स हो गया, बाईस एक्स बराबर हो गया छः सौ साठ। एक्स बराबर इसको काट देंगे तो हो जाएगा ये तीस, एक्स बराबर हो जाएगा आपका तीस। एक्स का संख्या आ गया तीस, तो पुरुषों की संख्या है एक्स माने थे हम लोग पुरुष का, तो यानी कि पुरुष की संख्या कितनी है तीस। तो ये भी बहुत आसानी से बन गया आपको, सारे क्वेश्चन इजीली बनेंगे आपको, इतना समझाने में समय लगता है, आप कोशिश कीजिए बहुत आसानी से बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का जोड़ जो है सौ है, उनका अंतर जो है पचास है, तो दोनों संख्याओं का अनुपात क्या होगा। दो संख्याओं का जोग सौ है, x प्लस वाई बराबर दिया हु-, दिया हुआ है, दोनों संख्याओं का जोग सौ, दोनों संख्याओं का अंतर दिया है पचास। अब जो है दोनों को जोड़ने पर ही कट जाएगा, ये हो जाएगा दो एक्स, ये हो जाएगा आपका एक सौ पचास। एक्स का मान हो गया यहाँ पे पचहत्तर, इसलिए y बराबर क्या हो जाएगा पचहत्तर, यहाँ रखेंगे तो y बराबर क्या हो जाएगा पच्चीस। कह रहा है कि x और y का अनुपात क्या है, तो पचहत्तर अनुपात पच्चीस, ये कट जाएगा तीन बार में, तो तीन अनुपात एक आंसर हो जाएगा। इसका आंसर क्या होगा तीन अनुपात एक। यह सिंपल एक क्वेश्चन था।
दो संख्याएं क्रमशः तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, यदि उनमें से प्रत्येक से नौ घटा दिया जाए तो अनुपात बारह अनुपात तेईस हो जाता है। दो, दो संख्या तीन अनुपात पाँच के अनुपात में है, तीन एक्स मान लेते हैं और ये है पाँच एक्स, तीन एक्स बटा पाँच एक्स अनुपात। प्रत्येक में से नौ घटा दिया जाए, प्रत्येक में से क्या कर दिया जाए, नौ घटा दिया जाए तो अनुपात हो जाता है बारह अनुपात तेईस, बारह बटा तेईस। एक्स का मान यहाँ से निकाल दीजिए, ये हो जाएगा आपको छः, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जाएगा नौ, ये हो गया छः माइनस अठारह दो बीस, इधर हो गया साठ एक्स माइनस एक सौ आठ। एक्स को एक तरफ लेके आएंगे तो हो जाएगा ये नौ एक्स बराबर, इसको उधर लेके जाएंगे तो ये हो गया आपका नौ नौ, ये नौ से कट गया ग्यारह बार में, यानी कि एक्स का मान हो गया ग्यारह। पूछ रहा है कि प्रथम संख्या क्या है, तो प्रथम संख्या हमारा तीन एक्स है, संख्या जो है तीन एक्स है, एक्स का मान आया है ग्यारह, यानी कि संख्या क्या हो गया तैंतीस। संख्या क्या था हमारा आंसर तैंतीस, इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, तो ये भी एक सिंपल क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे दो संख्या, आइए इसको देखते हैं कैसे बनेगा, बहुत आसानी से बन सकता है ये। ए अनुपात बी दिया हुआ है, ये पाँच अनुपात तीन, ये आय का अनुपात है, इनका क्या है आय। खर्च का अनुपात दिया हुआ है, यहाँ पे खर्च दिया हुआ है, खर्च का अनुपात ए अनुपात बी अनुपात सी आठ अनुपात पाँच अनुपात दो, ये खर्च का अनुपात है। साथ में दिया है कि यदि सी दो हज़ार रुपया खर्च करता है, बी सात सौ रुपये बचाता है, तो ए की बचत कितनी है। तो सी का अनुपात खर्च में यहाँ पे दो है, देख रहे हैं। तो ये जो है आपका हम मान लेते हैं ये खर्च रूप एक्स मान लेते हैं आठ एक्स है, ये पाँच एक्स है, ये दो एक्स है, इनका खर्च मान लिए। तो दो एक्स का मान दिया हुआ आपको कितना, दो हज़ार रुपये। सी का जो आपका खर्च है दो हज़ार, यानी कि एक्स बराबर हो गया एक हज़ार। तो सभी को यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा बी का, ये हो गया आपका बी का खर्च हो जाएगा, बी का खर्च कितना हो जाएगा पाँच हज़ार, एक, एक हज़ार से मल्टीप्लाई करेंगे। ए का खर्च हो जाएगा आपका आठ हज़ार, और साथ ही में दिया होगा बी का, बी जो है बचाता है आपका सात सौ रुपये, तो बी का खर्च यहाँ पे दिया हुआ है, बचत भी दिया हुआ है, है ना। तो बी का खर्च भी दिया हुआ है, बचत भी दिया है, तो आय बराबर होता है आपका खर्च प्लस बचत, आय बराबर खर्च प्लस बचत, कुल खर्च और बचत जितना होता है वो जोड़ देंगे तो आय के बराबर हो जाएगा। तो बी का जो देखते हैं हम लोग, बी के देख रहे हैं, तो बी का हम लोग देखेंगे तो खर्च कितना है पाँच हजार, बचत कितना है दिया हुआ है, बचत दिया है सात सौ, यानी कि सत्तावन सौ रुपये। ये क्या करता है, इसका आय है, कुछ नहीं करता है, बी का आय है। अब यहाँ पे आय का अनुपात दिया हुआ है, आय का अनुपात क्या है, ए, ए अनुपात बी जो है दिया हुआ है आपका आय का अनुपात पाँच अनुपात तीन। यहाँ पे आय हम निकाल लिए है कितना सत्तावन सौ, तो बी का आय कितना के बराबर सत्तावन सौ के बराबर। ये जो है तीन से कितना गुना बढ़ा है, देखिए तो कितना गुना बढ़ा है, तीन से भाग करेंगे तो पता चल जाएगा, तीन एकम तीन, तीन नौ सत्ताईस, उन्नीस सौ गुना बढ़ा, यानी कि ये भी उन्नीस सौ गुना बढ़ा दीजिए, उन्नीस सौ गुना है तो बी का उन्नीस पचे पंचानवे सौ, ठीक, तो पंचानवे सौ आ जाएगा ए की आय। अब पूछ क्या रहा था, पूछ रहा था ए की बचत, ए की आय है पंचानवे सौ और खर्च ए का कितना है यहाँ पे देखिए तो खर्च, खर्च आपका आठ हजार, ए का खर्च कितना है आठ हजार यहाँ पे, तो बचत हो जाएगा ए का बचत, ए की बचत बराबर हो जाएगा आय में से खर्च क्या करेंगे घटा देंगे, पंचानवे सौ में पंचानवे सौ में आठ हज़ार घटा दीजिए तो आ जाएगा ये आपका पंद्रह सौ। ठीक है, तो ये आसानी से बन गया। आशा है आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। अगर फिर भी कुछ डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।